सोम और को कोविट टिका करण का महा भियान चलाया गया जिसके तहत जिला अस्पताल सहीत जनपद में 238 केंदरों पर रिकॉर्ड 84,098 लोगों को कोविट का टिका करण किया गया जिसमें प्रतम डोज लेने वालों में 6,901 तथा सेकेंड डोज लेने वालों में 30,197 लोग श सहीत 238 केंदरों पर रिकॉर्ड 84,098 लोगों को कोविट का वैक्सिनेशन किया गया सियमन डोक्टर सुधाकर पांडे ने बताया कि बदलते मौसम में बच्चों में निमोनिया होने का डर बना रहता है इंफेक्शन तदा बुखार हो सकता है अगर इस तरह के लक्षर जो खाम खासी होता है तो पढ़े लिखे डॉक्टर के पास जाकर बच्चे का इलाज करा सकते हैं जिरा स्पतार में सभी प्रकार की दवाईयां और रजाज की सुविधा उपलब्ध है इस संबन्द में गुरगपुर नियु से बात करते हुए सेमो डॉक्टर सुधाकर प हुआ सेमोगु को दोस्क के ज कर दो एकलос सकति तूसा फिजिए जाइ जए साफी जाइज जाइज कर देता चे जाइज हो जएका चैसी नाइज हो एका आए हमारे जिले में 239 जगोँ पर इभी वैक्सिनेशन चल ला है। आज का 12 बहुत जATHERान लेक्ष ए 1 लाख 50,000 चा के उन पर का लु!" और हमारे 238 जगोँ पर इभी expectations चल ला हैं। तो हम प्रियास करेंगी कि हम अपनी लक्ष के सापえー बैक्सिनेशन कर आसे। सर बच्चों को नीमोनिया जो पर शो से मुद्वधारा गए तो इस तरह से और कोई पेशंट बच्छों को तकलिक होती है, बुखार आता है तो सबसे पहले सरकारी डाप्टों हास्पिल में जाए और डाप्टों से सलाह लेकर की ही दवाई करें किसी जोल अचाप अन जगों बना जाए जिसे कि काफी जम गुजर जाता तब भी निमोनिया होती है पहले तो फीवर होता है, फिर निमोनिया लेट स्टेज की है उसके पहले अगर इलाज हो गया तो बहुत ही सुरक्षित बच्चा रहेगा तो हम सबसे अपील करते हैं कि अगर बच्चों में कोई तकलिफ होती है, बुखार आता है, अलकी पलकी खासी जाती है तो फड़े लिखी डाप्टर के पास आए, हमारे इस्पतालों में वह चच्ची शुगधाय हैं, सबी तरह की दवाईयां उपलब्द हैं, सबी तरह की जाचे उपलब्द हैं डेंगू किट हम ठोटे-छोटे सेंटरों के रखे हैं, रैपिड किट है, जो की तुरंत पता देती है कि डेंगू ससेप्टिबल है आपके पास है, जब अगर तहलकी सी मुहां के पास डिप्री आती है, तो हम उसी सेंपल को जिलाश पताल मंगाते हैं, और कनफर्मिटी ट लिए तो इस समय मचाओ है कि आप आसपडो के पानी कट्टा ना होने दे, छट पर पानी कट्ठा ना रहे, यerie तोड़ी ही पानी मी एक जम्मचано पानी में भी देंगू मच favored आता है, तो कहीं भी पानी कट्ठा ना होने दे, साफ सपाई करें और बच्चों को जााडी और बच्चों को फुल माह का कपड़ा, पूरे पैर तबठाका बच्चों का कपड़ों रहे, इस तरह से बच्चर नहीं काटेंगे, और हम इस बीन विमारियों से बच्चों को सुरुचिता सकते हैं.